So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे Future Group के बारे में। सो गाइस, Future Group में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो यहाँ पर हमें देखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर देखें तो आज Future Group के कई, अ, स्टॉक्स में हमें हल्की सी बढ़त देखने को मिली और कई स्टॉक्स में गिरावट देखने को मिली है। बट गाइस, यहाँ पर एक बड़ी न्यूज़ आ रही है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो एक बड़ी न्यूज़ आ रही है Future Group की, जो यहाँ पर अगर देखा जाए जो कंप्लेन थी, जो याचिका थी, उसे यहाँ पर आज रद्द कर दिया गया है, उसे आज खारिज कर दिया गया है। तो ये एक न्यूज़ सामने निकल कर आती है। तो कौन सी वो याचिका थी उसे हम देखने वाले हैं इस वीडियो में। और गाइस, साथ ही जो इसके स्टॉक्स हैं उनका भी यहाँ पर जायजा हम इस वीडियो में लेने वाले हैं। तो काफ़ी कुछ बातें होंगी Future Group को लेकर इस वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक देखना। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के Latest News के लिए। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं Future Group के ऊपर। सो गाइस, यहाँ पर क्या न्यूज़ है तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो एस आई ए सी है, जिसे सी आई के नाम से भी जाना जाता है, एस आई ए सी की मैं बात कर रहा हूँ। तो इन्होंने जो Future Group की जो याचिका थी, जो मध्यस्थ याचिका थी, उसे इन्होंने टर्मिनेट और इन्हो-, इन्होंने इसे बिल्कुल खारिज यहाँ पर कर दिया है, रिजेक्ट यहाँ पर कर दिया है। अ, Future Group की यहाँ पर जो याचिका थी उसे यहाँ पर रिजेक्ट कर दिया है। और the Singapore International Arbitration Centre इसका पूरा नाम है, said it will continue with arbitration, arbitration proceeding between Future Group and Amazon, rejecting a plea by Kishore Biyani's retail firm, terminate the proceedings. तो गाइस, यहाँ पर न्यूज़ को अगर देखोगे तो जो Future Group और अमेजोन के बीच जो ये, अ, मध्यस्थता को लेकर जो याचिका थी उसे यहाँ पर खारिज किया है सिंगापुर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन सेंटर ने। और बिल्कुल, और Future Retail had filed a petition with SIAC citing a Competition Commission of India CCI order that state its transaction with Amazon. तो गाइस, सीसीआई के जो ट्रांजैक्शन है विथ यहाँ पर जो अमेजोन के साथ यहाँ पर फ्यूचर रिटेल का, तो उसके लेकर भी यहाँ पर काफ़ी कुछ चीज़ें चल रही थी। और जो यहाँ पर याचिकाएं दायर की थी उसे यहाँ पर इलीगल नहीं मानता है और उसे, और बिल्कुल यहाँ पर अगर देखा जाए तो उन्होंने इसको रिजेक्ट कर दिया है। तो ये एक न्यूज़ यहाँ पर है जो निकल कर आ रही है। और स्टॉक्स की बात की जाए तो यहाँ पर फ्यूचर रिटेल लिमिटेड में कहीं ना कहीं एक अच्छी बढ़त देखने को हमें मिली है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो फ्यूचर रिटेल लिमिटेड में छः रुपये अस्सी पैसे तक स्टॉक में एक बढ़त देखने को मिली। Zero point twenty five percent के zero point twenty five rupees यानी पच्चीस पैसे के हिसाब से ये शेयर बढ़ा है three point seventy nine percent के हिसाब से। और वही अब बढ़े आगे तो यहाँ पर six hundred sorry guys three hundred and sixty nine point thirty crore के आसपास का इसका मार्केट कैप भी है। और वही अगर बढ़े आगे तो फिफ्टी वीक्स का हाई क्या कहता है, तो sixty seven point thirty rupees के आसपास का फिफ्टी वीक्स का हाई है, sixty six point forty rupees के आसपास का लो है। और Future Enterprises Limited की भी हम बात कर लेते हैं, तीन रुपये जीरो पाँच पैसे तक स्टॉक ने क्लोजिंग दी थी। ज़ीरो पॉइंट हंड्रेड रुपीज़ यानी अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं three point thirty nine percent के हिसाब से शेयर बढ़ा है। Future Consumer लिमिटेड में कहीं ना कहीं गिरावट आई है। Future Consumer लिमिटेड एक रुपये पचानवे पैसे के लेवल पे क्लोजिंग दी है, four point eighty eight percent के हिसाब से गिरावट है। और Future Enterprises Limited में जैसे मैंने बताया गिरावट थी। और F L F L, so guys F L F L में क्या है, तो बिल्कुल यहाँ पर सत्रह रुपये अस्सी पैसे के लेवल पे स्टॉक ने क्लोजिंग दी है, पच्चीस पैसे तक की बढ़त है one point forty two percent के हिसाब से। तो गाइस काफ़ी कुछ बातें हम कर चुके हैं इन शेयर्स को लेकर, न्यूज़ को लेकर। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.